क्या भारतीय जनता पार्टी को नया अध्यक्ष मिलने वाला है? इसी महीने bjp की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक होने जा रही है, जिसके बाद लोग कयास लगा रहे हैं कि क्या मौजूदा अध्यक्ष JP Nadda को अध्यक्ष पद से हटाया जा सकता है। हालांकि पार्टी ने आधिकारिक तौर पर इस बारे में कुछ नहीं कहा है। ऐसे में सवाल यह है कि अगर JP Nadda अध्यक्ष पद से हटते हैं तो bjp का अगला अध्यक्ष कौन बनेगा? सियासी पंडितों की माने तो 2023 और 2024 चुनाव के लिहाज से व्यस्त साल है। ऐसे में भाजपा संगठन से लेकर सरकार तक बड़ा बदलाव कर सकती है। कहा जा रहा है कि bjp कुछ मंत्रियों को, खास तौर से चुनावी राज्यों के मंत्रियों को संगठन का काम सौंप सकती है। सियासी पंडितों की माने हिमाचल विधानसभा चुनाव में मिली हार के बाद JP Nadda को अध्यक्ष पद से हटाया जा सकता है, जिसके बाद अध्यक्ष की रेस में सबसे प्रबल नाम शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव का है। भूपेंद्र और धर्मेंद्र bjp के सियासी समीकरण में बिल्कुल फिट बैठते दिख रहे हैं। धर्मेंद्र प्रधान को पार्टी में संकट मोचक की तरह देखा जाता है। कार्यकर्ताओं में उनकी अच्छी पकड़ है, जिसे देखते हुए प्रधान को 2022 यूपी विधानसभा चुनाव में चुनाव प्रभारी बनाया गया था। पीएम मोदी भी धर्मेंद्र प्रधान पर भरोसा करते हैं। यही वजह है कि उन्हें कई अहम जिम्मेदारियां सौंप चुके हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को लागू करने को लेकर जब सरकार संघर्ष कर रही थी, तब तत्कालीन शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल को हटाकर धर्मेंद्र को जिम्मेदारी सौंपी गई थी। इसी लिहाज से bjp अध्यक्ष की रेस में धर्मेंद्र प्रधान का नाम सबसे आगे है। वहीं bjp ओडिशा चुनाव जीतने के मकसद से भी प्रधान को कमान सौंप सकती है। धर्मेंद्र प्रधान के बाद भूपेंद्र यादव भी bjp की रेस में हैं। जब 2019 में अमित शाह ने अध्यक्ष का पद छोड़ा था, तब भूपेंद्र यादव ही सबसे बड़े दावेदार माने जा रहे थे। भूपेंद्र यादव अमित शाह के करीबी माने जाते हैं। बिहार जैसे बड़े सियासी राज्य के प्रभारी रह चुके हैं। राजस्थान से आने वाले भूपेंद्र यादव को सियासी नजरिए से भी bjp जिम्मेदारी सौंप सकती है, क्योंकि इसी साल राज्य में विधानसभा चुनाव होने हैं। गौरतलब है, JP Nadda ने जुलाई 2019 में bjp के कार्यकारी अध्यक्ष के तौर पर काम शुरू किया था। 20 जनवरी 2020 को उन्हें फुल टाइम अध्यक्ष की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। ऐसे में JP Nadda का कार्यकाल 3 साल पूरा होने वाला है। संभावनाएं हैं कि पार्टी उनके कार्यकाल को विस्तार दे सकती है।